हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका LAW GYAN channel पर। मॉडर्न हिस्ट्री हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और ANCIENT HISTORY स्टार्ट करने जा रहे हैं। मॉडर्न हिस्ट्री के लास्ट लेक्चर में मैंने आपसे पूछा था कि कौन सा सब्जेक्ट पहले शुरू करूं, वर्ल्ड ज्योग्राफी या हिस्ट्री। तो दोनों ही के कमेंट आए, लेकिन ज़्यादा कमेंट थे कि एंशिएंट और मिडाइवल हिस्ट्री ख़त्म कर लेते हैं, एक बार हिस्ट्री ख़त्म हो जाएगी उसके बाद हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी पर शिफ्ट करेंगे। तो ज़्यादा कमेंट थे ANCIENT HISTORY के और आज आपके सामने प्रस्तुत हूँ मैं ANCIENT HISTORY की क्लास को लेकर। देखिए, सबसे पहले ये डिस्कस कर लेते हैं कि ANCIENT HISTORY के तीन से चार क्वेश्चन से सात से आठ क्वेश्चन तक आ सकते हैं, क्योंकि एंशिएंट और मिडाइवल से आठ क्वेश्चन बताया गया है हिस्ट्री पार्ट से। ठीक है, मॉडर्न भी इसमें कवर होता है एक दो क्वेश्चन। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि छः क्वेश्चन एंशिएंट से आ गए तो कभी-कभी चार क्वेश्चन आ जाते हैं। लेकिन आपको ये सब सोच के तैयारी नहीं करनी है, तो मैंने केवल आपके नॉलेज के लिए बता दिया। एंशिएंट और मिडाइवल के कुछ पार्ट हम लोग पढ़ेंगे, पूरा तैयार करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पर सबसे ज़्यादा मेहनत करनी है वो है करंट अफेयर्स का क्षेत्र, तो वहाँ हम लोग स्टैटिक के बाद शिफ्ट करेंगे, तो वहाँ पर आपको बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। और यहाँ पर क्या है, मेहनत स्मार्टली करनी है, मेहनत तो यहाँ भी करनी है। यहाँ पर कौन से टॉपिक पढ़ने हैं और कौन से टॉपिक छोड़ने हैं, ये बिल्कुल मैं आपको गाइड कर रहा हूँ। यहाँ पर Police act की क्लास आप देख ही रहे होंगे, अगर नहीं देख रहे हैं तो देखने लगिए। चार क्लासेस हो चुकी हैं Police act की। और एंशिएंट और मिडाइवल हिस्ट्री हम लोगों को with in this week complete करनी है, मतलब नेक्स्ट थर्सडे या फिर ज़्यादा से ज़्यादा नेक्स्ट सैटरडे तक हम लोग एंशिएंट और मिडाइवल हिस्ट्री कंप्लीट कर लेंगे, ताकि हमारा हिस्ट्री वाला पार्ट कंप्लीट हो जाए और उसके बाद फिर हम लोग आगे के सब्जेक्ट पर चलेंगे। तो आज सबसे पहले शुरू करते हैं प्राचीन इतिहास के स्रोत के ऊपर। ठीक है, प्राचीन इतिहास के तीन तरीके के स्रोत मिलते हैं। एक साहित्यिक स्रोत मिल जाते हैं, एक विदेशी यात्रा विवरण मिल जाता है और पुरातात्विक साक्ष्य मिल जाते हैं। ठीक है, आपसे हालांकि टाइप नहीं पूछा जाएगा, लेकिन इसमें जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है कौन-कौन से प्राचीन इतिहास के साहित्यिक स्रोत माने जाते हैं, ये पूछा जा सकता है आपसे। तो साहित्यिक स्रोत में दो तरीके के स्रोत मिलते हैं। एक तो ब्राह्मण साहित्य मिलता है जिसमें वेद, उपनिषद, आरण्यक, आरण्यक, पुराण, स्मृति, रामायण, महाभारत, ये सब आते हैं। और दूसरा है बौद्ध व जैन ग्रंथ। ठीक है, बौद्ध और जैन ANCIENT HISTORY का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तीसरी क्लास हम लोगों की इस चीज़ की ही होगी। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका साहित्य। तो ये एक बार नज़र डाल लीजिएगा, क्वेश्चन बन सकता है इससे। ऐसे आपसे पूछ सकते हैं कि पुराण निम्न में से किस तरीके का साहित्य है, तो आप ये बता देंगे या तो ये साहित्य साहित्यिक साक्ष्य है, सॉरी पुराण निम्न में से किस तरीके का स्रोत है, तो ये ऐतिहासिक धार्मिक स्रोत है, धार्मिक साहित्य है ये, ठीक है। फिर दूसरा लौकिक साहित्य होता है, जैसे किसी की जीवनी है, कोई ग्रंथ है ऐतिहासिक जिसमें इतिहास के बारे में लिखा हुआ है, तो ये सब होता है। मेन क्वेश्चन जो यहाँ से प्राचीन इतिहास के स्रोत से बनेगा वो बनेगा विदेशी यात्रा विवरण से, ठीक है। तो विदेशी यात्रा विवरण में कौन कौन से चीनी लेखक हैं, कौन कौन से यूनानी रोमन लेखक हैं और उनकी प्रमुख प्रमुख पुस्तकें कौन सी हैं, ये हम लोगों को पढ़ना है। तो चीनी में फायान, सुंगयुन, हेनसांग और इत्सिंग, ये चार आए थे लेखक। आगे हम लोग ये भी पढ़ेंगे कि इनकी कौन सी पुस्तक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। टेसियस आए थे ईरान से। हेरोडोटस, इन्हें इतिहास का फादर कहा जाता है, इनकी एक पुस्तक थी हिस्टोरिका, ठीक है, इतिहास का फादर कहा जाता है, इनकी पुस्तक पूछी जाती है, पुस्तक कौन सी है या हिस्टोरिका के लेखक कौन है, तो हेरोडोटस। और इसी पुस्तक के कारण इनको इतिहास का फादर कहा जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। सिकंदर के साथ आने वाले कौन कौन थे? निर्याकस, ओनेसिक्रिटस और ऑस्टियोबुलस। क्वेश्चन इस तरीके से बन सकता है कि निम्न में से कौन से लेखक जो थे या कौन से विदेशी यात्री जो थे वो सिकंदर के साथ आए थे, या निम्न में से कौन सा विदेशी यात्री सिकंदर के साथ नहीं आया था। तो ये तीनों नाम याद रखिए, निर्याकस, ओनेसिक्रिटस और ऑस्टियोबुलस, ठीक है। इंडिका बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, तो इंडिका याद रखिए। इंडिका के लेखक कौन थे? मेगस्थनीज। और इंडिका के लेखक मेगस्थनीज किस समय भारत आए थे, किस शासक के समय भारत आए थे? चंद्रगुप्त मौर्य के समय। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। डायमेकस किसके समय भारत आया था? बिंदुसार के समय। और डायनोसियस अशोक के समय। कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों नाम एक जैसे हैं, डायमेकस डायनोसियस, ठीक है। टॉलमी ज्योग्राफी के लेखक थे और प्लिनी नेचुरल हिस्टोरिका के लेखक हैं, ठीक है। तो ये पुस्तक के नाम हो गए, ये राजाओं के नाम हो गए जिनके समय आए थे। और ये कुछ अरबी साहित्यकार थे, अरबी लेखक थे, सुलेमान अल-मसूदी, अलबर्नी। तहकीक हिंद के लेखक का नाम बताइए, अलबर्नी। ये क्वेश्चन आ चुका है आपके पीसीएसजे या APO किसी एक एग्जाम में ये क्वेश्चन आया है। तहकीक हिंद के लेखक का क्या नाम है, ठीक है। इब्न बतूता किसके समय आया था? मोहम्मद बिन तुगलक के समय। अब दो तरीके से ये क्वेश्चन बन सकता है, एक तो आपसे डायरेक्ट डायरेक्ट पूछ सकते हैं कि इस पुस्तक के लेखक कौन से हैं, ठीक है। दूसरा क्या कर सकते हैं, आपको इधर नाम दे दिए मेगस्थनीज, डायमेकस, डायनोसिस, ठीक है, और एक दे दिया इब्न बतूता, और इधर लिख दिया राजाओं के नाम किसके समय भारत आए, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक और मोहम्मद बिन तुगलक। तो आपको मिलाने होंगे, तो इनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अभिलेख, अब एक तीसरा स्रोत था पुरातात्विक साक्ष्य, तो इसमें अभिलेख आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अभिलेख पूछे जाते हैं। तो अभिलेख में कौन कौन सी लिपियां पाई जाती हैं, उन लिपियों के बारे में पहले देख लेते हैं। अ-, अभिलेख में अशोक के जो अधिकतर अभिलेख हैं वो किस भाषा में लिखे हुए, ब्राह्मी लिपि में। तो क्वेश्चन ये बनेगा कि अशोक के अभिलेख किस भाषा में लिखे गए हैं, तो सिंपल सा आंसर है ब्राह्मी लिपि। और ब्राह्मी लिपि बाएं से दाएं लिखी जाती है, और ये याद रखने के लिए आप याद रखेंगे ब्राह्मी बा से शुरू होती है तो ये बाएं से दाएं लिखी जाएगी, ठीक है। खरोष्टी लिपि दूसरी लिपि है, ये उल्टा होती है ब्राह्मी की, ये दाएं से बाएं लिखी जाती है। अगर आपने ब्राह्मी सही से याद कर लिया तो खरोष्टी आपको वहाँ पर याद आ ही जाएगी, ठीक है। अशोक के कुछ शिलालेख खरोष्टी में है, ठीक है। यूनानी और आरमाइक लिपि, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जो अशोक के शिलालेख होते हैं वो यूनानी और आरमाइक लिपि में है। कौन कौन से अभिलेख पाकिस्तान और यूनान में है ये आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। अब कुछ ऐसे अभिलेख हैं जिनके बारे में पूछा जाता है कि अभिलेख, अभिलेख किस शासक के समय के हैं, तो वो आपको याद होना चाहिए। तो उसके लिए ये लिस्ट हमने तैयार कर दी है, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रखे, सभी नहीं रखे हैं। और ये मिलान के लिए भी आ सकते हैं आपके लिए, और डायरेक्ट पूछा जा सकता है, ज़्यादा चांस है कि ये सूची मिलान के लिए आए, ठीक है। तो हाथी गुम्बा, हाथी गुम्फा, गुम्फा होता है ये हाथी गुम्फा अभिलेख किसके समय का है? कलिंग नरेश खारवेल के समय का है। कलिंग नरेश किसके समय का? खारवेल के समय का। केवल खारवेल भी लिख के आ सकता है, इसलिए याद रखिएगा, ठीक है। ऐहोल अभिलेख किसके समय का है? पुलकेशिन सेकंड के समय का है। नासिक अभिलेख किसके समय का है? गौतमी बलश्री के समय का है। जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन के समय का है। ये प्रयाग स्तंभ अभिलेख बहुत फेमस है, कई बार uppsc में पूछा जा चुका है। किसके समय का है? समुद्रगुप्त के समय का है। मंदसौर अभिलेख मालवा नरेश यशोवर्मन के समय का है। मंदसौर अभिलेख किसके समय का है? मालवा नरेश यशोवर्मन के समय का, ठीक है। ग्वालियर अभिलेख प्रतिहार नरेश भोज के समय का है। देवपाड़ा अभिलेख बंगाल शासक विजय सेन के समय का है। भीतरी व जूनागढ़ अभिलेख कई बार पूछा जा चुका है, स्कंदगुप्त के समय का। देखिए पूरा फैक्चुअल है, आपको याद करना होगा और याद करने का एक ही तरीका है, बार बार इसको रिपीट कीजिए, ठीक है। एक क्वेश्चन और आ रहा है लगातार कि APO का पेपर कब हो सकता है, ठीक है। तो ये दो चांसेस हैं, या तो APO का पेपर अक्टूबर की तरफ जाएगा और कुछ चांस हैं कि जुलाई लास्ट तक भी APO का पेपर हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन में अगर बाई चांस जुलाई लास्ट में पेपर होता है तो आप उसी को मान के, क्योंकि वो पहले संभावना है लेकिन ज़्यादा संभावना सितंबर अक्टूबर की है, तो आप अपनी तैयारी इस तरीके से कीजिए कि जुलाई लास्ट तक कवर हो जाए।
मेरी कोशिश है कि मैं एक जीएस की क्लास और एक लॉ की क्लास लेकर आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस कवर करा दूंगा। अगर जुलाई लास्ट तक पेपर होता है तो लास्ट में क्लासेस भी बढ़ाऊंगा, और अगर अक्टूबर सितंबर तक पेपर होता है तब तो क्लास पूरा कवर हो ही जाएगी, बिल्कुल पेड ग्रुप की तरह। ठीक है, तो मैं कवर तो करा दूंगा, लेकिन आप इतना काम जरूर करते रहिएगा कि जो मैं अभी पढ़ा रहा हूँ इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए, और अपनी तरफ से भी जितना ज़्यादा हो सके उतना कर, तैयार करते रहिएगा, ताकि आगे भी मैं जो टॉपिक पढ़ाऊँ उसमें जो चीज़ आपको तैयार हो उसमें आपका समय ना लगे। इसकी पीडीएफ आपको जैसे ऑन और सब्जेक्ट की पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाती है, टेलीग्राम पर मिल जाएगी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक नहीं खुलता है तो टेलीग्राम, टेलीग्राम पर LAW GYAN वन करके सर्च कीजिए और इसी लोगों के साथ जो ग्रुप खुलता है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब आ जाइए पुरातात्विक स्तंभ लेख के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उनके बारे में देख लेते हैं। मेहरौली स्तंभ लेख, मेहरौली स्तंभ लेख, मेहरौली एक स्थान है दिल्ली में, वहां पर है। ठीक है, तो आपसे पूछा जाएगा मेहरौली स्तंभ लेख कहाँ स्थित है, और आपको स्थान दिए जाएंगे राज्यों के। मेहरौली नहीं दिया जाएगा आपको, दिल्ली दिया जाएगा, राजस्थान दिया जाएगा, हरियाणा दिया जाएगा और उत्तर प्रदेश। तो आपको बताना होगा कि ये जो मेहरौली स्तंभ लेख है वो दिल्ली में स्थित है, किससे संबंधित है? चंद्रगुप्त सेकंड से संबंधित है। ठीक है, ये जो स्तंभ लेख था वो पहले ब्यास नदी के समीप विष्णुपद पहाड़ी पर स्थित था। ठीक है, जो वर्तमान में कुतुब मीनार के पास है। तत्कालीन धातु विज्ञान का उत्कृष्ट उदाहरण है। चंद्रगुप्त द्वितीय के दिग्विजयी अभियानों में उसके द्वारा सिंधु के सात युद्धों के बाद बाल्टिकों पर विजय प्राप्त करने का विवरण है। इतना सब आपको जानने की जरूरत नहीं है, आप केवल इतना याद रखिए कि ये चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित है। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय मतलब गुप्तकालीन तो अपने आप हो गया और मेहरौली में स्थित है। ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ लेख अभी मैंने आपको बताया था, प्रयाग इलाहाबाद में स्थित है, समुद्रगुप्त से संबंधित है और ये गुप्तकालीन अभिलेख है। ठीक है, तीसरा बौद्ध स्तंभ लेख भरहुत से भरहुत में स्थित है, राजा वासुदेव से संबंधित, ये शुंग काल का है। मथुरा स्तंभ लेख मथुरा में स्थित है, मथुरा उत्तर प्रदेश में चंद्रगुप्त सेकंड संबद्ध व्यक्ति हैं इसके, और इसका समय है गुप्त काल, गुप्त काल का है ये। गरुड़ स्तंभ लेख वेसनगर में स्थित है, भागभद्र में, शुंग शुंग काल के समय का ये, सॉरी शुंग काल में जो राजा थे भागभद्र, उनके उनके बारे में इस इस लेख में जानकारी मिलती है। बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है ऐसे। एरण एरण स्तंभ लेख एरण मध्य प्रदेश में स्थित है, समुद्रगुप्त के समय का है और गुप्तकालीन है। ठीक है, एरण स्तंभ लेख एरण में है, बुद्धगुप्त के समय का गुप्तकालीन है।
चुप हो जाओ दीदी।
एरण का ये स्तंभ लेख और इस स्तंभ लेख में अंतर पाया जाता है। ठीक है, भीतरी स्तंभ लेख भीतरी में है गाजीपुर, और स्कंदगुप्त के समय का है। बिहार स्तंभ लेख बिहार शरीफ पटना में है, स्कंदगुप्त के समय का। देखिए अधिकतर जो स्तंभ लेख है वो गुप्तकालीन है और अशोक के जो स्तंभ है उनको हम लोग अलग से पढ़ लेंगे। भिलसड़ स्तंभ लेख भिलसड़ एटा में स्थित है, कुमार गुप्त के समय का है। एरड़ स्तंभ लेख फिर से आ गया, एरड़ के समय का है, सॉरी एरड़ नामक स्थान पर है, भानुगुप्त के समय का। ये लिस्ट है, लिस्ट आपको याद करनी होगी और याद आप कर लीजिएगा अच्छे से। तालकुंडा स्तंभ लेख शिमोगा मैसूर में है, शांति बर्मन के समय का है, गुप्तकालीन है। ठीक है, अब इसमें मैं आप बता दूं कि कौन सा स्तंभ लेख ऐसा है जो आपको कतई नहीं भूलना है। जिस पर जिस पर टिक लगा रहा हूँ ये देख लीजिए और आप अपने नोट्स में भी इस पर टिक लगा सकते हैं। हालांकि बाकी भी एक बार देख लीजिएगा। ठीक है, इतने पे तो बिल्कुल एकदम याद हो जाना चाहिए आपको। ठीक, अब आ जाइए, ये स्तंभ लेख के बारे में जानकारी हो गई। जब हम लोग अशोक को कवर करेंगे तो अशोक के अभिलेख जो हैं वो भी पढ़ेंगे कि अशोक के कहाँ कहाँ पर अभिलेख पाए गए, क्या क्या था, क्योंकि अशोक से भी क्वेश्चन बनता है। जैसे अक-, जैसे मुगल काल में जब हम लोग पढ़ते हैं तो अकबर एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होता है, ऐसे ही जब बौद्ध धर्म पढ़ेंगे और उससे पहले का ये ANCIENT HISTORY में अशोक एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो अशोक को हम लोग अलग से कवर करेंगे। ठीक है, कौन कौन से भारत में वेद होते हैं, वैदिक काल में कौन कौन से वेद थे, कौन कौन से उपवेद थे और उनकी क्या क्या विशेषताएं थी, इनसे क्वेश्चन बनता है। तो वेदों की संख्या से क्वेश्चन बनता है। तो पहला तो यही कि वेदों की कितनी संख्या थी, आपको पता ही होगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, चार वेद। ठीक है, तो हर वेद का एक उपवेद था और उपवेद फिर वेद की विशेषता थी। तो आपको ऐसे याद करना है कि पहला वेद कौन सा था, सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद। ऋग्वेद का उपवेद कौन सा था, आयुर्वेद, और उसकी विशेषता क्या थी, इसमें चिकित्सा से संबंधित जानकारी दी गई थी। दूसरा था यजुर्वेद, यजुर्वेद का उपवेद था धनुर्वेद और इसमें युद्ध कला से संबंधित जानकारी थी। तीसरा था सामवेद, सामवेद का उपवेद धन गंधर्ववेद और इसमें कला व संगीत से संबंधित जानकारी है। और चौथा अथर्ववेद, इसमें इसका उपवेद था शिल्पवेद और उसके भवन निर्माण कला आदि से संबंधित जानकारी थी। ठीक है, इसमें टोना टोटका से संबंधित भी जानकारी थी अथर्ववेद में, मतलब जादू टोना से संबंधित। ठीक है, तो अब ये क्या करना है आपको, ये मिलाने के लिए आ सकता है आपको वेद और उपवेद को, तो इनको आप देख लीजिए, या डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा सामवेद का उपवेद है, और ये चारों ऑप्शन दिए तो आपको गंधर्ववेद लगाना होगा, तो इसको याद कर लीजिएगा। वेदांग क्या होता है, वेदों का अर्थ समझने के लिए और वेदों को सरल भाषा में करने के लिए सूक्तों के उच्चारण के लिए वेदांगों की रचना की गई। कि कौन कौन से वेदांग थे, छह वेदांग हैं। वेदांग कितने हैं, वेदांगों की संख्या कितनी है, छह।
शिक्षा, कला, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष, ये पहले आपको याद होने चाहिए, ठीक है। शिक्षा, वैदिक शब्दों के शुद्ध उच्चारण के लिए शिक्षा, ठीक है। कल्प, वैदिक कर्मकांडों को संपन्न कराने के लिए कौन सा वेदांग किस लिए है, ये सामने मैंने लिख रखा, आप याद कर लीजिएगा। व्याकरण, व्याकरण से पता चलता है नाम और धातुओं की रचना के लिए उपसर्ग के उपसर्ग व प्रत्यय लगाने के नियम भी इसमें दिए गए। मतलब व्याकरण के जो नियम हम लोगों ने बचपन में संस्कृत की क्लास में पढ़े हैं, वो व्याकरण वेदांग की एक पार्ट था या व्याकरण वेदांग का एक छोटा सा हिस्सा था। निरुक्त शब्दों की उत्पत्ति हेतु तो नियम निरुक्त में दिए गए। यास्क नाम के एक व्यक्ति थे, उन्होंने निरुक्त की रचना की थी। छंद, वैदिक साहित्य में गायत्री, त्रिष्टुप, जगती आदि कई छंद हैं। इनके प्रयोग के बारे में जो नियम है वो छंद में दिए गए हैं, छंद नाम के वेदांग में। छंद आपने पढ़े भी होंगे, ठीक है। ज्योतिष, ज्योतिष शास्त्र के विकास को ज्योतिष में बताया गया है और इसके प्रसिद्ध चार आचार्य थे लगध मुनि। पूछा जाता है कभी कभी प्रसिद्ध आचार्य कौन थे ज्योतिष के, तो लगध मुनि थे, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका वेद वेदांग कवर हो गए हैं। अब आ जाइए संगम साहित्य की बात कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। तमिल साहित्य को एक अन्य नाम से जाना जाता है संगम साहित्य, ठीक है। संगम साहित्य के प्रमुख ग्रंथ कौन कौन से देख लेते हैं। तोलकप्पियम, शिल्पादिकप्पियम और मणिमेखले, ये संगम साहित्य के प्रमुख ग्रंथ हैं। हालांकि संगम साहित्य बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको अगर विस्तार से पढ़ें तो पीएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप पीसीएस का एग्जाम दे रहे हैं या यूपीएससी का दे रहे हैं तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। uppcs j या यूपी APO के लिए बहुत ज़्यादा इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी एक दो क्वेश्चन जो संगम साहित्य से बनते हैं हम लोग एमसीक्यू में कवर करेंगे। हमने आपको बताया था इतिहास के पिता किसको कहते हैं, हेरोडोटस को। पुस्तक इनकी कौन सी है, हिस्टोरिका। हिस्टोरिका इनकी पुस्तक है। अब आइए चीनी लेखकों का वर्णन कर लेते हैं जो हमने पढ़े थे चीनी लेखक। तो एक थे फायान। फायान 399 से 414 ईस्वी के समय भारत आए थे। इन्होंने अपनी रचना में किसका वर्णन किया, भारत की जो उस समय की दशाएं थी उनका वर्णन किया था। किसके समय में फायान भारत आए थे, एक ये क्वेश्चन बनता है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत आए थे फायान, ठीक है। और पंद्रह वर्षों तक बौद्ध धर्म का, बौद्ध धर्म के ग्रंथों का इन्होंने अध्ययन किया था भारत के विभिन्न हिस्सों में रह रह के। इन्होंने गुप्त काल में वस्तु विनिमय के माध्यम कौड़ियां बताया और चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसाद को देव निर्मित बताया था, ठीक है। आपको इस सब में नहीं जाना है, दो तीन क्वेश्चन याद होने चाहिए। फायान कब, फायान कहाँ से आए थे, तो चीनी लेखक थे, ठीक है, चीन से आए थे। किस समय आए थे, तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह ईस्वी में आए थे। और भारत के बारे में वर्णन किया, चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत आए थे, लगभग पंद्रह वर्षों तक रहे थे। और ये पूछा जा सकता है कि कौड़ियों का किस चीनी यात्री ने सर्वप्रथम वर्णन किया, तो कौड़ियों का सर्वप्रथम वर्णन किसने किया, फायान ने किया, ठीक है। इतने पॉइंट आप याद रखिएगा। सुंगयुन 512 से 513 ईस्वी में भारत आए थे। इन्होंने बिहार व बंगाल की तत्कालीन जो परिस्थितियां थी उनका वर्णन किया था। ह्वेनसांग छह सौ उनतीस से छह सौ तैंतालीस के समय आए थे। ह्वेनसांग सम्राट हर्षवर्धन के समय भारत आए थे और इन्होंने भी लगभग पंद्रह वर्षों तक भारत में रह के विभिन्न स्थानों पर शिक्षा प्राप्त की। नालंदा विश्वविद्यालय में भी छह वर्ष तक रहे। तो एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि नालंदा विश्वविद्यालय में रहने वाले चीनी यात्री का नाम बताइए। तो हालांकि नालंदा विश्वविद्यालय तक कई चीनी यात्री पहुंचे थे, इत्सिंग भी पहुंचे थे, लेकिन सबसे लंबे समय तक ह्वेनसांग नालंदा विश्वविद्यालय में रहे छह वर्षों तक। ठीक है, और इन्होंने बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे लिए साहित्य के लिए बहुत ज़रूरी हो गई, इतिहास के लेखन में काम आई, उनका वर्णन किया था ह्वेनसांग ने। ठीक है, इनकी रचना है सी यू की, ये भी पूछा जाता है सी यू की किसकी रचना है, तो ह्वेनसांग। वीली याद कर लीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सातवीं शताब्दी में यह ह्वेनसांग का मित्र था, इसने ह्वेनसांग की जीवनी लिखी थी। तो पूछा जा सकता है कि ह्वेनसांग की जीवनी किसने लिखी थी, वीली ने, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट नहीं। इत्सिंग इंपॉर्टेंट है, छह सौ तिहत्तर से छह सौ पचहत्तर ईस्वी तक भारत में रहे। प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षुओं की आत्मकथाएं इन्होंने लिखी हैं। इन्होंने भी नालंदा विश्वविद्यालय की यात्रा की थी। उस समय नालंदा जो था वो बहुत ज़्यादा फेमस था, इसलिए वहाँ पर विदेशी यात्री यात्रा करते रहते थे। ठीक है, नालंदा विक्रमशिला जैसे शिक्षण संस्थानों पर इन्होंने बात की अपने साहित्य में। ठीक है, इसके अलावा ये दोनों पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आ जाइए नीचे, कुछ नवपाषाणकालीन स्थल हैं जिनके बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये कहाँ पर स्थित है। तो आपको दो चीज़ें याद करनी है, स्थल नवपाषाणकालीन और उनका कौन सा राज्य और एक आध इंपॉर्टेंट पॉइंट जो उनसे जुड़ा हुआ है। तो पहला स्थल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बुर्ज होम। ये कहाँ पर है? कश्मीर में। ये कश्मीर में यहाँ पर नवपाषाणकालीन जो कुत्ते को दफनाने के साक्ष्य मिले थे। किसको दफनाने के? कुत्ते को। मालिक के साथ कुत्ता दफनाने के साक्ष्य कहाँ मिले? क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि मालिक के साथ कुत्ता दफनाने के साक्ष्य कहाँ मिले, तो बुर्जहोम में मिले। बुर्जहोम कौन से राज्य में है? तो कश्मीर राज्य में है। ठीक है, गुफ कराल, कुम्हार की गुफा कहाँ है? कश्मीर में है। गुफ कराल कहाँ है? कश्मीर में है। यहाँ पर क्या क्या मिला? यहाँ पर हड्डी के औजार, धूसर मृदभांड और सिलवट्टा, मसाला पीसने का उपकरण और हड्डी से निर्मित सुई प्राप्त हुई थी। तो इसमें इंपॉर्टेंट है, हड्डी से निर्मित सुई कहाँ प्राप्त हुई थी? कुम्हार की गुफा मुफर कर, गुफ कराल में, गुफ कराल में। और गुफ कराल है कहाँ? कश्मीर में। मेहरगढ़ बहुत इंपॉर्टेंट है, बुर्जहोम इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है और मेहरगढ़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बलूचिस्तान पाकिस्तान में पाया जाता है। ठीक है, मेहरगढ़ कहाँ पर है इस समय? बलूचिस्तान पाकिस्तान में। इस स्थल पर गेहूं की तीन व जौ की दो किस्मों की खेती के प्रमाण मिले थे। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि कच्ची ईंटों के आयताकार मकान और प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण कहाँ मिले? तो मेहरगढ़ में मिले थे। ठीक है, मदहद महदहा, महदहा कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। गोलाकार झोपड़ियों के प्रमाण मिले थे यहाँ पर और पशुबाड़ा के साक्ष्य मिले थे। जौ की खेती और पशुबाड़ा के साक्ष्य मिले थे। धान के अलावा जौ की खेती और पशुबाड़ा के साक्ष्य कहाँ मिले? महदहा में। कोल्डिहवा, कोल्डिहवा में ये ये भी उत्तर प्रदेश में है। इलाहाबाद के दक्षिण में बेलन नदी के तट पर स्थित है। यहाँ उत्खनन में धान की खेती के प्रमाण मिले थे और विश्व के सबसे प्राचीनतम औजारों के जो साक्ष्य थे वो यहाँ पर मिले थे। कहाँ? कोल्डिहवा में। आप उत्तर प्रदेश में एग्जाम दे रहे हैं तो ये याद रखिए, जितने जितने उत्तर प्रदेश में पढ़ रहे हैं, ये हो गया महदहा, कोल्डिहवा हो गया, ये फिर ये चौपानी मांडो हो गया, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके लिए, ठीक है। संगम कल्लू कर्नाटक में स्थित है। पिक लोहल कर्नाटक में स्थित है। चौपानी मांडो उत्तर प्रदेश में स्थित है। ये भी इलाहाबाद के निकट था। मधुमक्खी की छत्ती जैसी झोपड़ियां और ज्यामितीय आकार के सूक्ष्म पाषाण यहाँ पर मिले थे। सारूतारा असम में स्थित है। चिरांद बिहार में स्थित है। चिरांद इंपॉर्टेंट है। चिरांद में क्या मिला था? यहाँ बिहार राजा के सारण जिले में स्थित नवपाषाणकालीन स्थल में, जहाँ से प्रचुर मात्रा में हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए थे जो हिरणों के सींग से निर्मित थे। और दाऊजली असम में कृषि व पशुपालन के साक्ष्य मिले थे। ये जगह के नाम दिए जाएंगे, स्थान के नाम दिए जाएंगे, या इनमें से कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछा जाएगा जो मैंने आपको पढ़ा दिए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इस वीडियो में काफ़ी कुछ कवर हो गया है। अगले वीडियो में हम लोग सिंधु सभ्यता की बात करेंगे और उसके अगले वीडियो में बौद्ध व जैन धर्म पर बात होगी, ठीक है। तो इस तरीके से एक एक करके टॉपिक कवर करते रहेंगे। आप एक कोशिश कर सकते हैं कि जो टॉपिक मैं आपको पढ़ा देता हूँ इनके एमसीक्यू जहाँ से भी आपको प्राप्त हो सके, घटना चक्र से या कोई और परीक्षा बंधन की बुक हो या कोई भी बुक हो जहाँ से एमसीक्यू मिल जाए, अगर ल्यूसेंट के ऑब्जेक्टिव है तो वहाँ से इसके एमसीक्यू लगाते रहिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी हो सके। और बाकी मैं तो जब पूरा स्टैटिक पार्ट कंप्लीट कर लूँगा तो एमसीक्यू लगवाऊंगा ही, ठीक है। ये था आपके लिए आज का हिस्ट्री का लेक्चर। आपको लेक्चर कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बताइए। कोई ऐसा चीज़ रह गया हो जो आपको लग रहा है कि सुधार होना चाहिए तो वो भी बताइए। और कमेंट बॉक्स में आपको क्या लिखना है, मिशन APO, मिशन APO आपको लिखना जरूरी है क्योंकि इसके जरिए हमको पता चलता है कि आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, आपको ये लेक्चर हेल्प कर रहा है। और अगर आपको ये लेक्चर हेल्प कर रहा है तो इतना टाइम निकालिए कि आप कमेंट बॉक्स में लिखिए मिशन APO, ठीक है। और उसके बाद फिर हम लोग अगले लेक्चर में मिलेंगे, कल सुबह पुलिस एक्ट के लेक्चर में और फिर शाम को जीएस के लेक्चर में। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।